प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने रव्यार को गुजरात के पाटनों रास्तान के चितोड़ गड़ और बाडमेर में जन्द सभाएंगी उन्होंने बाडमेर में कहा कि भारत ने पाक की धमकियों से डरने वाली नीतियों को खत्म कर दिया है पाक आए दिन कहता था कि हमारे पास नुकलियर बटन है अखबार वाले भी लिखते थे हमारे पास क्या है ये हमने दिवाली के लिए रखा है क्या है मोदी ने कहा 1971 की लड़ाई में हमारे सैनिकों के शोरे की वज़े से पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा भारत के कब्जमे था 90,000 पाक सैनिक हमारे पास थे लेकिन उसके बाद शिमला में क्या हुआ सरकार ने टेबल पर सब गवा दिया तब 90,000 सैनिक भी वापिस कर दिये और सारी जमीन भी लोटा दी गई वो सुनेहरा मोका था जम्मू कश्मीर और घुसपैट की समस्या को हल करने का लेकिन कॉंग्रिस ने मोका गवा दिया वही एक मात उस समय तुरुक का पत्ता था तब हमारे सैनिकों के सौरिय के कारण पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा हमारे कप्चे में आया था 90,000 पाक सैनिक हमारे कप्चे में थे जाब लेकिन उसके बदले में हमने शिमला में जाकर क्या किया सरकार ने टेबल पर सब गवा दिया जो जवान जीत करके लाए थे दुनिया बर से जो दबाव भारत पर पड़ा और सरकार ऐसी काप गई कि उन्होंने हस्ता धर करकर के मामला पूरा कर दिया अगर उस समय मोदी होता तो 90,000 सैनिक भी वापस कर दिये और हमारी जमीन जो लाए थे जवान वो भी वापस कर दी भाई और बेनों वो सुनहरा मोका था उस 90,000 युत्त कैदियों के बदले में जम्मू कश्मीर की समस्या को हल करना कुस पेट की समस्या को हमेशा के लिए हल करना भारत के हाथ में दुरुक का पत्ता था भाई वहीं जम्मू कश्मीर की पूर मुख्य मंतरी और पीडिपी चीफ महभूबा मुफ्ति ने परधान मंतरी नरंदर मोदी के ब्यान पर तंज कसा उन्होंने कहा कि अगर भारत ने अपने परमाणू बम दिवाली के लिए नहीं बचा कर रखे हैं तो पाकिस्तान ने भी बम ईज के लिए नहीं बचा रखे हैं पीडिपी निता ने कहा कि पता नहीं क्यों परधान मंतरी इतना नीचे गिर जाते हैं और इस तरह की राजनितिक बियान बाजी करते हैं परधान मंतरी ने रविवार को रास्तान के बार्ड मेर में कहा था पाक आज दिन कहता सा कि हमारे पास न्यूकिलियर बटन है अग्बार वाले भी लिखते थे कि हमारे पास क्या है ये हमने दिवाली के लिए रखे हैं क्या वही इस बात को लेकर महबूबा मुफ्ती की पूरे देश में निंदा होती रही क्या हुआ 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 है